चले आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इंदौर की इंदौर में देवी अहलयावाई होलकर की जैनती के मौके पर गौरब दिवसकारग्रम का आयोचन क्या गया है इस मौके पर मंत्री कैलाश विजवर्गे और महापोर ने पोहे का लुफ्त भी उठाया है विजवर्गे ने इस दौरान कहा कि स्वक्षता के बाद इंदौर हरियाली के मामले में भी देश रफन में अपनी एक अलग मिसाल पेश कर रहा है ये तस्वीरें आप दिखा रहे हैं उसी दौरान की जब पहुचे उन्होंने पोहे का लुफ्त उठाया इंदौर में एक दिन में 51 लाग पौधार रूपन का लक्ष भी उनकी ओर से दौरान रखा गया है जिसे इंदौर की जनिता सफल बनाएगी फिलाल आप ये तस्वीरें देखिया कि मत्यपजेश केमिनेट मंत्री केलाज वर्गी हमेशा अपने अलग अंदाज के लिए जा जाते हैं केलाजी आज पोहा आप खा रहे हैं और इंदौर में राजबाड़ा पराइज पूरा कहीं नहीं कहीं जो है इंदौर उमट पढ़ा है देवी अहिला जी को नमन करने के लाजफिये सबस्टी का रीटेश पारण करना है कि अज़्यक्त पेंद आपने इंदौर को ग्रीन पनाने का संकल्भ लिए और इसे लेकर लगातार आप लोगों से बातचीक करें शंपर करें यह अभियान कैसे पूरे समाज को जोड़ेंगे हर वर्ट को जोड़ेंगे क्या 51 लाग पोदो का संकल पर पूरा होगा आपको लगता है यहाँ पर माप और पुश्चिमित्र भार्गोजी इंदौरी पोहा पूरे वर्ल्ड में फेमस है और हम लोग देख रहे हैं कि देवी एल्या जी को नमन क करने के बाद में आप तमाम लोग क्या पहुंचिए इंदौर माहिलया से ही दुनिया भर में जाना जाता है आज उनकी तीन-सोवी जन्म जहेंती है और यह उत्साव आप देश सकते हैं कि इंदौरियों में माहिलया के प्रदी कितना प्रेम है आदर्श है और उत्सा है और वहाँ भी इंदौर की पहचान है, तो पोहे खा रहे हैं, लट्टू बट रहे हैं, जले भी बट रही हैं, वो आनंद और 901 साल रहने वाला है, स्वच्छता के साथ साथ बागी जगों पे भी हम नंबर वन होगी हैं। तो साथ बार की क्लीनेस्ट सिटी इंदौर को अब ग्रीनेस्ट बनाने की और भी प्रशासन लगातार काम कर रहा है।